बिहार में अब तक 40 में सी सिर्फ 14 सीटों पर ही वोटिंग हुई है और हर दूसरे दिन नैने मुद्धे सामने आ रहे लालू यदो की पाटी आरजेटी मुसल्मानों को आरक्षन देने की मांग पर घिरी तो ते जस्वी यदव बीजेपी को धर्म शास्त्र पर खीच लाए इदर ते जस्वी पीम मोदी को धर्म शास्त्र समझा रहे थे उदर बीजेपी मुसल्मों को आरक्षन देने वाली मांग पर अभी तक आग बबूला है स्रीमान लालू परसाज जादो बिहार के लिए अभी साफ हैं इस चुनाव में पूरी तरह से नर्भस हैं और अब किसी तरह से बोट प्राप्त करने के लिए तुष्टी करन की राजनित की बात कर रहे हैं तीसरा चरन थाकल लालू जी को लगा कि चलो हम भी मैदान में कुद पढ़ते हैं इस तरह के बयान देते हैं शायद तुष्टी करन हो जाए ताकि इनका राजनितिक संतुष्टी करन हो सकते हैं सवाल एंडिये के पास है तो जवाब ते जस्वी के पास अरे भाईया आप लोगों को समझ में ही नहीं आता है एक बार पर जो भी जातिया थी चाहे किसी भी धर्म की सबको आरक्षन जो है करपूरी ठाकु जी ने पहले से दिया हुआ है अब तक हम लोगोंने जो आरक्षन बढ़ाया जातिया धारित गिंदा कराने के बाद नौमे सूची में डालने के लिए कैबिनेट ने हम लोगों ने भेजा था अब तक जो है नौमी सूची में वो नो न किया नहीं क्यों नहीं किया और देजबर में सबसे जादा गर है तो 75% आरक्षन बिहार में दिया गए बिहार में अभी चार चरणों का मददान बाकी है और हर बड़ते चरण के साथ 40 सीटों वाले राजी की सियासी लडाई दिलचस्प होती जा रही